Freezer का कंप्रेसर कैसे ऑन किया जाता है डायरेक्टली, इसके साथ में आप देख सकते हैं दो पाइप होते हैं और एक पाइप यहाँ पे गैस चार्जिंग के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके अंदर तीन कनेक्शन भी होते हैं जो कि कनेक्टिविटीज देते हैं और यहाँ पर अर्थिंग होता है और इसकी बॉडी लोहे की होती है। आपको क्या करना है कि ओवरलोड रिले लेके आनी है और आपको एक स्टार्टर लेके आना है, स्टार्टर रिले, ठीक है। तो यहाँ पर इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है, सबसे पहले ओवरलोड रिले को आपको सेटअप करना है, तो इसे ऊपर वाले नोज़ में फिट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर स्टार्टर रिले आपको सेटअप करना है नीचे वाले दो नोज़ के अंदर, ठीक है। तो फिटिंग हो गया बिल्कुल फाइनल। अब आप इसे डायरेक्टली चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ये फेज़ कनेक्शन जो है ये ओवरलोड रिले के अंदर डालना है और न्यूट्रल कनेक्शन है ये स्टार्टर के अंदर डालना है, ठीक है, बस बिल्कुल फाइनल। अब यहाँ पे कनेक्टिविटी देख सकते हैं, कंप्रेसर ऑन हो चुका है, यहाँ से इनलेट है, यहाँ से आउटलेट है, एयर बाहर यहाँ से आएगी, ठीक है। और यहाँ पर कंप्रेसर हमारा चालू हो चुका है। तो इस तरह से आप घर के freezer के अंदर लगा हुआ कंप्रेसर चालू करके टेस्ट कर सकते हैं, ख़राब है या सही।